Hello guys, this is Shurikot and guys आज ही इंडिया में लॉंच हो गया है Redmi Note 7S यह डिवाइस और कभी हद तक यह डिवाइस जो है यह चाइना वेरियंट नोड जो चाइना वेरियंट है उसका ही रिप्रांड़ भर्शन है Redmi Note 7S जिसमें हमें देखने के लिए मिलता है 48 MW का रियर कैमेरा सेट अप तो यह आज इस वीडियो में बताने बाला हूँ कि क्या आपको यह जो Redmi Note 7S है यह चाहिए या फिर नहीं completely आपको अगर आपके मान में कोई भी डाउट है के लिए चल अज़ो देख कर आपका जो सारी डाउट है वो सब Doe सब फो जाएगा तो यह वीडियो के इंट तक देखते रह ना सबसे नर्ट के बात करते हchaeं मोबायल के बाण के बारे में हरो बात करें स्केनर और इसमें यूएस्बी टाइप सी पोर्ट भी देखने के लिए और आयर ब्लस्टर भी है फोन की ऊपर में हम बोल सकते हैं अब इस रिवाइब इसमें हमें हमें है यह स्लोट देखने के लिए आप एक दो सीमकाट लगानी कि साथ एक स्केनर नहीं लगा पाएंगे एक सीमकाट एक माइक्रोडी काट या फिर दो सीमकाट लगा पाएंगे यह कौन है अब की टाइम में बोल सकते हैं बाकि इसमें हमें पीटुए कोटिंग देखने के लिए मिलता है जो कि स्प्लैश प्रूफ है तो यह अच्छी बात है कि इसमे बात करें डिजाइन की बात करें तो ठीक ही है रेद्मी नोट 7 प्रो जैसे ही आपको देखने के लिए लगेगा एकनुप सेम तुसेम ही हम बोल सकते है अब के ताइम में तो देखने में अच्छा लगता है पकरने में भी अच्छा लगने वाला है क्योंकि ग्लैस बैक है अबर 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 अगर डिस्पले की बात करें तो यहां हमें 6.3 इंच का FHD Plus Solar Resolution बाले इसपले देखने के लिए मिलता है तो वही डिस्पले हमें डेखने के लिए बात करें तो इसमें हमें स्नाप्डागन का 660 वाला प्रोसेशर देखने के लिए मिलता है जो की मिला था अबर इसमें पर अबर इसमें पर अबर इसमें तो यही काम है 12 Megawix वाला आउटफुट आपको प्रोवाइट करना और पिक्सल बाइनिंग टेक्नोलोजी लेकिन फिर भी 12 Megawix वाला आउटफुट आपको अच्छा आउटफुट देखने के लिए मिलता है इसमें पर नहीं है मैं बहुत सारी फॉटो सेंपल्स भी देखा था तो बहुत अच्छा लगा है मुझे इस डिपाइस का कैमेरा सिफुरी टेक का वीडियो भी देखा था अगर आप लोग वीडियो नहीं देखे तो देख लीजे बहुत ही हिल्प होगा आपको लाइक रियल मी 3 प्र बहुत ही अच्छी तरह से और फ्रॉंट में हमें 13 Megapixel वाला ही कैमेरा देखने के लिए मिलता है जैसे कि Redmi Note 7 में हमें भी है लेकिन जो नहीं मिलता है वह में बॉक्स में नहीं मिलता है तेन वर्ट का स्टैंडर्ट चार्जर में देख सेंटीर व्हार लेकिन गाइस क्विक चर्च फोर का जो चार्जर एडप्टर है वह इंडिया में अभी की टाइम में नहीं है तो 10 वर्ट का ही चार्जर से आपको काम चलाना होगा और गाइस इस इस इपाइस का जो 3Gb ब्लस 32Gb वाल विरियंट है उसका प्राइजिंग है 13,000 तो अभी में स 4Gb वेरियंट है 13,000 की प्राइजिंग रेंज में उससे अगर आप 1000 और इंक्रीज करेंगे 14,000 अगर आपका प्राइजिंग हो तो मैं आपको रिकुमेंट करूँगा कि आप Redmi Note 7 Pro की तरफ जाए एक हजर और अगर आप लगाएंगे तो आपको डेफिनिटली जो स्नैप्ड अगर आपको 32GB में कोई भी दिक्कत नहीं है तो डेफिनिटली आप इस डिबाइस को कॉंसीडर कर पाएंगे बाकि यह जो 4GB वाला विरेंट है 13000 में मैं उसको रिकुमेंड नहीं करूँगा क्योंकि जो 14,000 में आपको और भी बेटर पहलो मिल रहा है रेड्मी नोट 7 Pro में तो अभी के टाइम में इतना ही बोल सकता हूँ तो उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया और चैनल को सब्सक्राइब करना मद भूलना मेरा ना में शोई को दबन देता हूँ अब सेगोंड़े और एक्सेटिंग वीडियो में तब तक के लिए जाए हीद बंदे माते